ओम सिरीगनी सैनमा दोस्तू एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हाड़ दिक्स वागत हैं दोस्तू आज एक इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चार अक्टूबर सुक्रवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन करक राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रेना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पा पूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगो से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नहीं नहीं वीडियो पहुंस सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा करक राशी वालों के लिए सुक्रवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों आज अचानक धनलाब प्राप्ति के आपके लिए अनेको योग बन रहे हैं और आपकी परियसानियां दूर हो सकती हैं आप अपने करम पर भरोसा रखते हुए अपने कामकाज को बहतर दिशा देने का प्रियास करें जिससे समय के नुसार आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सके दोस्तो शाति-शात 99 से सम्बंदित किसी सुब समाचार की आज आपको प्राप्ति होगी आध्यहत्मिक छित्र से जुड़े किसी अनुबवी व्यक्ति का सानिध्धे आज आपको प्राप्त होगा विध्यारती अपने लक्ष के प्रती एकागर छित रहेंगे तथा उसका परिणाम भी उनको उचित प्राप्त होगा दोस्तों साती सात जो काम पिछले कुछ समय से रुके हुए थे या अटके हुए थे उनके आज पूरे होने के योग बन रहे हैं आपकी योगता और प्रतिबा खुलकर लोगों के सामने आईगी अपने प्रतिद्युंदियों पर स निखार आएगा संतान किशिक्षा वे केरियर आदी से संबंदित भी कोई बड़ा निर्ने आज आप ले सकते हैं विद्यार्तियों की पड़ाई वे केरियर संबंदित समस्याओं का समाधान होगा जिससे सभी लोग राहत महसूस करेंगे आप भी अपनी कौसल शंताओं का भरपूर इस्तमाल करें बड़े बजरगों का आशिरवाद वेक्रिपा भी आज आपके उपर बनी रहेगी स्वास्त में भी सुधार आने से आप अपने अंदर एक नही उर्जा महसूस करेंगे और पूरे आत्म विश्वास के साथ अपने कालरे के प्रती ध्यान देना सु कोई सुब समचार मिलने से बन में प्रफुल लता रहेगी दोस्तो साथ साथ आप लोग वेहवार कुशल होते हैं आप बुद्धी मता वेहोसियारी से भी सभी काम आज कर पाएंगे जिससे आपको काफी खुसी का अनुभब होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लि पूर्वक करें जिससे आपको कामियाभी और सम्मान प्राप्त हो सके सगे संबंदियों से संबंद खराब होने की भी संभवना बन रही है धन संचे करने का आज प्रियास विफल हो सकता है साथ आप से संबंदों को ना बिगाड़ें युवा वर्ग अपने केरियर के साथ किसी प्रिकार का समझोता ना करें साथी साथ आज आपको अपने करोध वे आक्रोस पर काबू रखना आवशक हैं कई बार जल्दवाजी वे अति उत्सा में बनाया गया खेल बिगड सकता है जिससे परिवारिक सुक्सांती भी प्रबाबित हो सकती हैं अपने लक्ष के प्रती पैनी नजर रखना आपके लिए अति आवशक हैं साथी साथ अजनवी वे ऐ परिचित लोगों से वेवार वे लेंदेन में सावधानी बढ़ते हैं आप किसी साजिस या फिर सड्यंतर का शिकार भी हो सकते हैं इसलिए बहतर उपाए यह हैं कि आप बुरे लोगों की संगती से दूर ही रहें बड़े बजर्गों के स्वास्त का भी आपको ध्यान रखने की आवशक्ता हैं साती सात व्यर्थ के कारों में धन खर्च होने के भी योग प्रवल्लता से बने हुए हैं भूमी या वाहन को लेकर भी कोई बड़ा कर्ज आपको लेना पड़ सकता है इसलिए अपने आर्थिक इस्तिती को ध्यान में रख कर ही खरीदारी संबंदित योजनाई बनाएं तो आप के लिए बहतर रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसी रहने वाली हैं दोस्तो दामपत्य जीवन को लेकर इस्तितियां काफी अच्छी रहने वाली हैं जीवन साती के साथ मधूर संबंद होने के साथ साथ आपको उनका शैयोग भी प्राप्त हो सकता है घर परिवार की शुक्ष विदा के प्रती आज आपकी प्रात्मिकता रहेगी पती पतनी के बीच संबंद मधूर रहेंगे परंतु संतान का कोई जिद्धीपन या नकारात्मक रविया आपकी चिंताओं का कारण बन सकता है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो वैपार के विस्तार संबंधी नई संभावना पर विचार होगा अपना पूरा जोस मार्केटिंग में तथा अपने प्रोडेक्ट्स के प्रमोर्शन में लगाएं नौकरी में अधिकारी आपके काम से संतुष्ट रहेंगे और से कर्मियों का भी आज आपको पूरा सहयोग मिलेगा साती साथ कार्य विस्तार की योजना भी कार्य रूप में प्रणित होगी परन्तू उस योजना पर पुन्हे परिक्षन जरूर करें साती सात नोकरी में हलकी फलकी परिसानियां भी आएंगी परंतु आप अपनी बुद्धिमता और विवेक से सभी परिसानियों का हल बहुती सांती पूर्ण धंग से ढून लेंगे किसी बड़े अधिकारी या राजनितिक व्यक्ति के साथ आपकी मुलाकात से आपके काम बहुती आसानी से बन सकते हैं परंतु के इमामलों में आपका स्वाबिमान आपकी उन्नती में बादख बन सकता है इसलिए अपने वहवार को थोड़ा लची लावना कर रखें यह ध्य आपके लिए अतियावशक है कि आपकी कोई महत्पपूर्ण व्यवसाइक गतिविदी आज लीक हो सकती है करमचारियों की गतिविदियों पर आज आप नजर रखें परंतु जद ही इस्तितियां काबू में आ जाएंगी इसलिए आप पूरे जोस से अपने काम के प्रती ए हो सकती है साथी साथ जादा गरिष्ट वै तला भुणा भूजन खानी से भी आपको प्रेज़ करना होगा अन्यथा पेट से समंद्धित समझां उत्पन हो सकती है इसलिए आप सुपाच्य ह्भूजन करें और साथी साथ अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लि माता लक्षमी का दक्षणा वर्ती संख में जल भरकर अभिशेक करें और साथ इसाथ अपनी मनों काम नहीं मांगें या दोस्तों ऐसा करने मात्र से ही मा लक्षमी बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगी जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल को वश्य करें आपको वश्य ही विसेश लाब प्राप्त होगा दोस्तों मालक्षमी का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स वोक्स में जै मालक्षमी अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद